तो हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल में। तो यहाँ पे हम D.El.Ed का जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जो भी D.El.Ed का फॉर्म भरना चाहता है 2023 के लिए एडमिशन लेना चाहता है एंट्रेंस एग्ज़ाम में, वो इस फॉर्म को भर सकता है। तो अभी हाल ही में नोटिफिकेशन निकाला है उत्तराखंड बोर्ड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल ने। जो भी एडमिशन लेना चाहता है वो इसको देखते हैं, इसमें क्या-क्या जो है लिखा गया है। देखो इसमें लिखा गया कि द्विवर्षीय diploma in elementary D.El.Ed प्रशिक्षण हेतु आयोजित होने वाली प्रवेश परीक्षा 2021-22 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों के लिए सूचना। तो 21-22 में इसलिए लिखा गया है क्योंकि जो D.El.Ed का जो ये जो, जो, जो कोर्स है, ये, ये जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा 2021-22 के लिए होगा। ठीक है, तो देखते हैं क्या लिखा गया है। इसमें लिखा गया है कि UBSE ने जो है उत्तराखंड बोर्ड ऑफ विद्यालय शिक्षा परिषद ने D.El.Ed के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए फॉर्म निकाला है। इसके लिए बताया गया है कि जो फॉर्म जो है, जो इसका जो एग्ज़ाम है वो 20 मई 2023 को 10 बजे से होगा। 10 बजे से विभिन्न केंद्रों में जो है होगा। केंद्र इसके जो हर डिस्ट्रिक्ट में जो डाइट सेंटर होते हैं वहाँ पे इसका एग्ज़ाम जो है होता है। देखते हैं इसमें क्या-क्या लिखा गया है कि कब तक इसके एग्ज़ाम भरे जाएंगे, क्या प्रोसेस रहेगा। यहाँ पे देखो आप लिखा, लिखा है कि जो है इसके फॉर्म जो है 1 मार्च से स्टार्ट होंगे भरना और 28 मार्च तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे और 28 मार्च तक फॉर्म भरे जाएंगे। इसके लिए आपको आपके पास एक मोबाइल नंबर और एक आपकी वैलिड ईमेल आईडी होनी चाहिए। ठीक है, इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन आप कैसे कर सकते हैं? ऑनलाइन आवेदन आप यहाँ से कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे जो है जाना पड़ेगा, W W W dot U K D L Ed dot com पर जाना पड़ेगा। और इसके लिए जो योग्यता रखी गई है D.El.Ed के लिए वो आपको ग्रेजुएशन होना होता है। किसी भी सब्जेक्ट में आप ग्रेजुएट, ग्रेजुएट हैं तो आप D.El.Ed के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखो D.El.Ed क्या होता है, D.El.Ed जो है 2 साल का एक कोर्स होता है और टीचिंग एग्ज़ाम के लिए होता है, जिसमें आप प्राइमरी में एक टीचर बनते हैं, यानी फर्स्ट क्लास से लेके फिफ्थ क्लास तक जो टीचर बनते हैं उनके लिए D.El.Ed जो है ज़रूरी होता है। जब वो D.El.Ed कर लेते हैं तभी जो है वो वहाँ टीचर बन सकते हैं। देखो D.El.Ed जिसने कर लिया उसकी नौकरी पक्की होती है। D.El.Ed के बाद आपको कोई दूसरा एग्ज़ाम सिर्फ सीटेट या यूटेट निकालना पड़ता है। इसके अलावा कोई दूसरा एग्ज़ाम जैसे कि जो एलटी में जाते हैं उसके लिए पहले उनको एलटी का एग्ज़ाम देना पड़ता है। यहाँ पे अगर आप D.El.Ed का एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं, D.El.Ed पूरा कर लेते हैं, तो आपको जो है नौकरी प्राइमरी में मिल जाती है। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये जो टीचिंग में जाना चाहते हैं। ठीक है, अगर आप और डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ना चाहते हैं कि किस ज़िले में कितनी सीटें हैं तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। देखो यहाँ पे अ, D.El.Ed यानी जो वेबसाइट है वहाँ पे इनका ब्राउज़र निकला है, तो यहाँ पे देख सकते हैं, उस ब्राउज़र को पढ़ें और उसमें आप देख सकते हैं क्या क्या आपके लिए सीटें हैं। और इसकी जो फ़ी की बात करते हैं तो फ़ी इसमें जो है जनरल कैटेगरी के लिए जो है छः सौ रुपये रखी गई है जनरल और ओबीसी के लिए। इसके अलावा जो एस सी एस टी वाले कैटेगरी के हैं उनके लिए थ्री हंड्रेड रखी गई है और जो डिसेबिलिटी वाले बच्चे हैं, दिव्यांग बच्चे हैं, उनके लिए वन फिफ्टी जो है फ़ी जो है रखी गई है। तो इस तरह से इतनी रिस्पेक्टिव फ़ीस आप भर के अपने अपने कैटेगरी में जो है अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप इच्छुक हैं तो ज़रूर इसको अप्लाई करें और जो भी आपके जानकार हैं, जो भी इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, उस तक इस बात को ज़रूर पहुंचाएं। Thank you so much.